दोस्तों, अक्सर हमने देखा है कि चीटिंग करने वाला बच्चा हमेशा ज़्यादा मार्क्स ले आता है, वो भी उससे जिससे उसने कॉपी की थी। वैसे ही आपने जाने माने बिस्किट ब्रांड ओरियो का नाम तो सुना ही होगा। हुआ ये 1908 में हाइड्रॉक्स नाम का एक बिस्किट ब्रांड लॉन्च हुआ। उन बिस्किट्स में दो डार्क चॉकलेट बिस्किट्स के बीच में वनीला फ्लेवर्ड फीलिंग हुआ करती थी और ये लोगों को काफ़ी पसंद आते थे। फिर उसके कई सालों बाद 1912 में ओरियो नाम का एक बिस्किट ब्रांड इंट्रोड्यूस हुआ, जिसका कॉन्सेप्ट एग्जैक्टली सेम था। दो चॉकलेट बिस्किट के बीच में वनीला फ्लेवर्ड फीलिंग। बस इन्होंने क्या किया, अपने बिस्किट्स को थोड़े महंगे बेचने शुरू कर दिए। सेम बिस्किट दोनों ब्रांड बेचते थे, हाइड्रॉक्स भी और ओरियो भी, लेकिन हाइड्रॉक्स अपने बिस्किट सस्ते बेचते थे और ओरियो वही बिस्किट महंगे बेचते थे। और ये बिस्किट्स इतने टेस्टी होते थे कि लोगों को लगने लगा कि इतने टेस्टी बिस्किट्स सस्ते कैसे आ सकते हैं। तो फिर कुछ सालों बाद लोगों ने ये सोचना स्टार्ट कर दिया कि हाइड्रॉक्स ने ओरियो की कॉपी की है और इसीलिए वो बिस्किट्स को सस्ता बेचता है। और आज की डेट में हाइड्रॉक्स को कोई नहीं जानता और ओरियो का कितना नाम है वो आप सबको पता ही होगा।